तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके, आप सभी के प्रीसियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का टॉपिक है Dropbox से WooCommerce पर प्रोडक्ट क्रिएट करें। क्या कर रहे हैं हम? Dropbox जो कि एक हमारा फाइल स्टोरेज एप्लीकेशन है, उससे ऑटोमेटिकली WooCommerce पे एक प्रोडक्ट क्रिएट कर रहे हैं। WooCommerce हमारा एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जहां पे हम प्रोडक्ट्स को बेचते हुआ खरीदते हैं, ठीक है। तो यूज केस बता देता हूं सबसे पहले कि कहां पे यूज आएगा। आप ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का यूज करते हैं अपनी चीजों को बेचने के लिए, तो आप क्या करते हैं, जाके वहां प्रोडक्ट क्रिएट करते हैं, मैनुअली बहुत सारी चीजें करते हैं, ठीक है। वहां पे सब कुछ आपको करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे मैं ऐसा Automation सेट कर दिया है, ऐसा Automation बना दिया है कि क्या हो रहा है Dropbox में जैसे ही हम कोई भी Images Upload कर रहे हैं ना, तो उससे रिलेटेड एक प्रोडक्ट क्रिएट हो रहा है हमारे WooCommerce पर। ओके, चलिए तो सबसे पहले तो प्रोसेस जान लेते हैं। प्रोसेस क्या है, Dropbox में फाइल अपलोड हुई, ऑटोमेटिकली WooCommerce में उससे रिलेटेड एक प्रोडक्ट क्रिएट हो गया। कैसे कर रहे हैं? एक Automation की हेल्प से कर रहे हैं जो सेट किया है Dropbox और WooCommerce के बीच में, है ना। जैसे कि आप लोगों को पता होगा दोनों के बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है। That's why मैं यूज करूंगा वो Dropbox और WooCommerce का कनेक्शन करवाने के लिए एक थर्ड सॉफ्टवेयर का, जिसका नाम है Pabbly Connect, okay, जो कि एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है। इसकी हेल्प से ही हम इन दोनों एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर देंगे और हमारे Automation को सेट कर देंगे। बेस्ट पार्ट है इस Automation का कि आपको इस Automation को सेट करने के लिए किसी भी प्रकार की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। आप एक नॉर्मल इंसान भी है ना, तो ये Automation बहुत ही इजीली सेट कर लेंगे। शर्त यह है कि वीडियो लास्ट तक देखना है ना। तो कैसे सेट करोगे पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी करके दिखाता हूं अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सो ये है मेरे Dropbox का एक फोल्डर जिसका नाम है WooCommerce प्रोडक्ट्स, जिसके अंदर एक फाइल है डैशिंग ब्लैक टी शर्ट की। ओके, और ये है मेरा WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट। ओके, यहाँ पे कई सारे प्रोडक्ट्स हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो मैं करने क्या वाला हूँ, मैं जैसे ही यहाँ पे कोई Images Upload करूँगा, है ना, तो ऑटोमेटिकली वो एज अ प्रोडक्ट क्रिएट हो जाएगी मेरे WooCommerce के अंदर। जैसे कि ये डैशिंग ब्लैक टी शर्ट हुई हंड्रेड रुपीज़ की, मैंने यहाँ पे इसको अपलोड किया तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ हो गई। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ रियल टाइम में एग्जाम्पल। ओके, अपलोड करता हूँ एक फाइल, ओके, है ना, अपने पीसी के अंदर से डैशिंग वाइट टी शर्ट इस बार जो है मैं अपलोड करता हूँ। अपलोड कर दी है मैंने डैशिंग वाइट टी शर्ट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसको मैं दिखा देता हूँ आपको ओपन करके, है ना। वाइट टी शर्ट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने अपलोड कर दी है बिल्कुल, है ना। अब मैं आपको दिखा देता हूँ चल के कहाँ पे अपने WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट में कि वहाँ पे ये dashing white T shirt as a product create हो गई होगी। चलिए तो मैं आके आपको चेक करा देता हूँ। मैं चलता हूँ अपने WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट पे। तो ये है मेरी WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट। अभी तक कोई भी जो है वाइट टी शर्ट की, डैशिंग वाइट टी शर्ट के नाम से कोई प्रोडक्ट क्रिएट नहीं हुआ है। क्या करता हूँ, एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद चेक करूँगा। ओके, रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार मैं अपने WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट को।
ओके, सो लोड होने के बाद भी यहाँ पे कोई प्रोडक्ट क्रिएट नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है मैं बता देता हूँ आपको स्टार्टिंग में ही। जो हमारा ड्रॉप बॉक्स है उसके जो ट्रिगर्स होते हैं वो पोलिंग बेस्ड होते हैं ना, तो कभी-कभी क्या होता है कि रिस्पॉन्स आने में टाइम लग सकता है, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा आपका टाइम लगेगा, लेकिन 10 से 12 मिनट का, उससे भी कम लग सकता है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। 10 से 12 मिनट तक वेट कीजिएगा, आपका प्रोडक्ट ऑटोमेटिकली जो है क्रिएट हो जाएगा। जैसे ही मेरे में प्रोडक्ट क्रिएट होता है वैसे ही आपको दिखाता हूँ। ओके, सो 7 से 8 मिनट हो चुके हैं, I think काफ़ी हैं। रिफ़्रेश करके चेक कर लेता हूँ एक बार फिर से। ओके, सो मैंने रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश हो रहा है। लोड होने के बाद जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, 7 से 8 मिनट के बाद हमारी डैशिंग वाइट टी शर्ट के नाम का एक प्रोडक्ट जो है ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गया है। व्यू पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। ओके, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यही इमेज जो है हमने अपलोड करी थी हमारे ड्रॉप बॉक्स में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और यही same to same as a product create हो गई डैशिंग वाइट टी शर्ट के नाम से, जो कि हंड्रेड रुपीज़ की हमारे WooCommerce में। तो आप सोच रहे होंगे मैंने ये कैसे किया। मैंने जस्ट जाके अपने ड्रॉप बॉक्स में एक फाइल जो है अपलोड की और ऑटोमेटिकली वो एज अ प्रोडक्ट क्रिएट हो गई मेरे WooCommerce के अंदर। मतलब कैसे, तो ये मैंने किया एक Automation की हेल्प से। आप भी ये Automation सेट कर सकते हैं। कैसे सेट करेंगे स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस बता रहा हूँ, वीडियो में बने रहिए। ओके, सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. तो ये है Pabbly डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे, अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैंने बना लिया इसलिए क्लिक करूँगा साइन इन पे। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करना होगा एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा हमारा Pabbly Connect का dashboard. Okay, right hand side में ऑप्शन है क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर क्लिक करेंगे। Then अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ Dropbox, sorry Dropbox to WooCommerce. ठीक है, मैंने नाम दिया है ड्रॉप बॉक्स टू WooCommerce। आपको जो नाम देना हो आप वो नाम दे सकते हैं। ओके, एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में। सो वर्कफ्लो को नाम दिया, हमारे सामने दो विंडोज़ आ गई हैं, ट्रिगर और एक्शन, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। ट्रिगर मतलब होता है when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक के अनुसार हमारे ड्रॉप बॉक्स में हम जब भी कोई न्यू फाइल अपलोड करें, कोई Images Upload करें, तो ऑटोमेटिकली वो एज अ प्रोडक्ट क्रिएट हो जाए हमारे WooCommerce के अंदर, ये हम चाहते हैं। तो इसके अंदर जो हमारा ट्रिगर एप्लीकेशन होगा वो होगा ड्रॉप बॉक्स, क्योंकि हम ड्रॉप बॉक्स में ही फर्स्ट जो है फाइल अपलोड करवाना चाहते हैं। तो फर्स्ट एप्लीकेशन चूज़ कर लूँगा ड्रॉप बॉक्स को, देन ट्रिगर इवेंट में चूज़ करूँगा न्यू फाइल। ओके, ट्रिगर तभी काम करेगा जब भी हम न्यू फाइल अपलोड करेंगे ड्रॉप बॉक्स में। Then connect पे क्लिक कर दूंगा। कनेक्ट करने के लिए ड्रॉप बॉक्स को Pabbly Connect से ऐड न्यू कनेक्शंस पे, देन उसके बाद कनेक्ट विथ ड्रॉप बॉक्स पे। कनेक्ट विथ ड्रॉप बॉक्स पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, मेरा जो है ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो जाएगा एंड मेरा ड्रॉप बॉक्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं सक्सेसफुली कनेक्टेड है अभी Pabbly Connect से, कॉज मैंने पहले से लॉगिन करके रखा है। आप भी कनेक्ट करने से पहले अपना ड्रॉप बॉक्स मेक श्योर कर लीजिएगा कि वो लॉगिन है कि नहीं आप उस अकाउंट से अपने पीसी में, ठीक है। तो कनेक्टेड है, है ना। सबसे फर्स्ट जो फील्ड आई है फोल्डर पाथ पूछ रहा है, मतलब पूछ रहा है कि किस फोल्डर में आप चाहते हो कि आप फाइल अपलोड करो तो मैं कैप्चर करूं, ठीक है। तो हम इसको बता देते हैं, ठीक है। तो ये एक फोल्डर मैंने क्रिएट किया है जिसका नाम है WooCommerce प्रोडक्ट्स। यहाँ पे और भी कई सारे फोल्डर्स हैं, इन सब में से मुझे किसी से काम नहीं है, मुझे सिर्फ काम है WooCommerce प्रोडक्ट्स वाले फोल्डर से, जिसके अंदर अभी मैंने कोई भी फाइल अपलोड नहीं की है। तो यहाँ पे पाथ के लिए हमें क्या करना होगा, ये स्लैश से लेके प्रोडक्ट्स WooCommerce प्रोडक्ट्स तक जो है हमें यहाँ से कॉपी करना होगा और यहाँ पे पेस्ट कर देना होगा, ठीक है। यही है हमारा फोल्डर पाथ। हमने बता दिया Pabbly Connect को कि इस फोल्डर के अंदर मैं जब भी कोई फाइल अपलोड करूँ तो तुम डाटा कैप्चर कर लेना, ठीक है। देन अब मैं जैसे ही क्लिक करूँगा save and send test request पे, तो उसमें इस फोल्डर में जो भी रिसेंटली फाइल अपलोड हुई होगी वो उसकी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएंगी। बट जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कोई भी फाइल नहीं है, तो पहले हम यहाँ पे आपके सामने कोई एक फ़ाइल जो है अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। अपलोड करता हूँ फाइल, ओके। फाइल्स पे क्लिक करके देन मैंने एक टी शर्ट का जो है वो परचेज करना चाह रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि WooCommerce पे प्रोडक्ट क्रिएट हो जाए जिसका नाम है dashing black T shirt, okay. एक जो है एग्जांपल के लिए मैं ये कर रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे कि डैशिंग ब्लैक टी शर्ट करके एक जेपीजी इमेज जो है अपलोड कर दी है मैंने अभी के अभी, है ना। आप देख पा रहे हैं इस तरह की ये इमेज है, ठीक है। तो चल के अब Pabbly Connect पे जाके save and send test request पे क्लिक करके देखता हूँ कि इस ब्लैक टी शर्ट की जो डिटेल्स हैं यहाँ पे आती हैं क्या नहीं। तो मैंने क्लिक किया save and send test request पे एंड मेरे पास जो है रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया और एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है। जैसा कि मैंने अपलोड की थी dashing black T shirt JPG की इमेज, तो वो यहाँ पे मेरे सामने है, है ना। देन यहाँ पे और भी सारी कई सारी डिटेल्स हैं, है ना। सबसे नीचे हमें मिलेगी हमारी इमेज की शेयरेबल यूआरएल, ठीक है। कॉपी करके आपको दिखा देता हूँ, ओपन करूँगा कि न्यू टैब में, तो वही सेम इमेज जो मैंने आपको दिखाई थी वो यहाँ पे ओपन हो गई है, ठीक है, एकदम सही, <clears throat> ठीक है। मीन्स हमने सक्सेसफुली जो है इंटीग्रेट कर दिया है हमारे किसको, हमारे ड्रॉप बॉक्स को Pabbly Connect से। अब जब भी ड्रॉप बॉक्स में कोई न्यू फाइल अपलोड होगी तो उसकी डिटेल्स इस तरह से, जैसे इस टी शर्ट की आई इसी तरह से उसकी डिटेल्स भी यहाँ पे Pabbly Connect के पास कैप्चर हो जाएंगी। लेकिन जैसा कि आप देख रहे हैं जो हमारे प्रोडक्ट का नाम है dashing black T shirt JPG, dashing black T shirt तो हम प्रोडक्ट का नाम रख सकते हैं, इमेज का नाम है एक्चुअली ये, लेकिन हम जब WooCommerce में अपलोड करेंगे प्रोडक्ट तो उसमें जेपीजी थोड़ा सा अजीब सा लगेगा। तो जेपीजी हटाने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं एक जो है Pabbly Connect के फीचर का यूज़ करूँगा जिसका नाम है टेक्स्ट फॉर्मेटर, जिससे मैं इस टेक्स्ट को स्प्लिट कर दूंगा, ओके, स्प्लिट कर दूंगा, अलग कर दूंगा, ठीक है। ये जो है ये अलग कर दूंगा मुझे, क्योंकि सिर्फ काम है सिर्फ इससे, क्योंकि यही नाम है डैशिंग ब्लैक टी शर्ट ही नाम मैं रखने वाला हूँ WooCommerce के प्रोडक्ट का। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक फीचर और ऐड कर दूंगा Pabbly Connect का जिसका नाम है टेक्स्ट फॉर्मेटर। सो सर्च करके चूज़ कर लूँगा, ठीक है, टेक्स्ट फॉर्मेटर को। Then action event पे क्लिक करके जो है मैं यहाँ पे स्प्लिट टेक्स्ट का जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लूँगा, क्योंकि मैं टेक्स्ट को स्प्लिट करना चाहता हूँ। Then connect पे क्लिक कर दूंगा। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे मुझसे मांग रहा है टेक्स्ट टू स्प्लिट, किस टेक्स्ट को आप स्प्लिट करना चाहते हैं उसे यहाँ पे मैप कर दीजिए। तो मैप करना क्या होता है वो बता देता हूँ। सबसे पहले ट्रिगर एप्लीकेशन से मिले हुए डेटा को कहीं भी सिलेक्ट करके ऐड करने को मैप करना कहते हैं। चलिए बताता हूँ कैसे। यहाँ पे ब्लैंक फील्ड है, क्लिक किया मैंने यहाँ, तो नीचे ऑप्शन आने लगा ड्रॉप बॉक्स का, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। इस पर क्लिक किया तो सारा डेटा ओपन हो गया जो मुझे मिला था ड्रॉप बॉक्स से। अब मुझे जो टेक्स्ट स्प्लिट करना है वो है ये वाला, इस पर क्लिक करके इसको यहाँ पे ऐड कर दूंगा। सिंपल सेपरेटर क्या रखना है, तो मैं चाहता हूँ ये जो फुल स्टॉप है ना, यहाँ से ये क्या हो जाए, यहाँ से ये अपना ख़त्म स्प्लिट हो जाए। तो मैं इसका जो फॉर्मेट है इसको कॉपी कर लूँगा, ठीक है, और स्पेस से नहीं चाहता मैं, यहाँ पे स्पेस हटा दूंगा और अंदर ब्रैकेट के अंदर जो है फुल स्टॉप लगा दूंगा, ठीक है। Then segment क्या रखना चाहता हूँ मैं, ऑल रखना चाहता हूँ पूरे सेगमेंट के अंदर, ठीक है। Save and send test request पे क्लिक करूँगा सिंपली, ठीक है। So save and send test request पे क्लिक करने के बाद जो है हमें रिज़ल्ट मिला है, लेकिन हमें रिज़ल्ट के अंदर जेपीजी अलग नहीं मिला है। क्यों नहीं मिला है? क्योंकि शायद ये ब्रैकेट मुझे नहीं लगाना चाहिए थे, सिर्फ सिंपल यही रहने देना है, ठीक है। एक बार अब करके देखता हूँ, सेपरेटर के अंदर आ, मैं यहाँ से अलग करना चाहता हूँ ना, ये स्प्लिट करना चाहता हूँ इस डॉट से। तो यस, यहाँ पे मुझे ब्रैकेट्स नहीं लगाने थे, बगैर ब्रैकेट्स के ही आप भी यूज़ कीजिएगा, है ना, जहाँ से भी आपको अलग करना हो। तो यहाँ मैंने फुल स्टॉप सिर्फ रख दिया, तो यहाँ पे देखिए आप जेपीजी अलग हो गया, फुल स्टॉप गायब हो गया, और यहाँ पे डैशिंग ब्लैक टी शर्ट मुझे मिल गया है अलग से, ठीक है। तो अब आ जाता हूँ नीचे। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि WooCommerce पे प्रोडक्ट क्रिएट हो जाए। तो एक्शन एप्लीकेशन में, सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करूँगा मेरी WooCommerce, ठीक है। सो WooCommerce को सर्च करके मैं चूज़ कर लूँगा। Then action event में चूज़ करूँगा क्रिएट अ प्रोडक्ट। और भी सारे ऑप्शन हैं, आप इनमें से किसी को भी चूज़ कर सकते हैं, बट मेरे, मेरी जो नीड है अभी, मैं जो चाहता हूँ वो ये चाहता हूँ कि प्रोडक्ट क्रिएट हो जाए। तो सिलेक्ट करूँगा क्रिएट अ प्रोडक्ट को, then connect पे क्लिक कर दूंगा। सिंपली कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद क्लिक करूंगा ऐड न्यू कनेक्शंस पे। एक न्यू कनेक्शन बनाने के लिए ये मुझसे मांग रहा है कंज्यूमर की, कंज्यूमर सीक्रेट और वेबसाइट यूआरएल। तो सबसे पहले तो हमें ये दोनों चीज़ें चाहिए, कहाँ मिलेंगी, नीचे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। चलना होगा WooCommerce पे, तो आ जाता हूँ अपने WooCommerce पे। तो ये मेरे वर्डप्रेस का डैशबोर्ड है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसके अंदर WooCommerce इंस्टॉल्ड है, ठीक है। WooCommerce पे जाके क्लिक करूँगा सेटिंग्स पे, ठीक है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद जो है एक न्यू पेज खुलेगा, उसके अंदर ऑप्शंस आएंगे कई सारे, है ना। लोड हो रहा है WooCommerce, थोड़ा सा लेट लोड होता है, ठीक है। तो ये WooCommerce अ, मैंने सेटिंग्स पे क्लिक किया तो यहाँ पे ये ऑप्शंस ओपन हो गए हैं, ठीक है। अब मैं क्लिक करूँगा एडवांस्ड पे, ठीक है। एडवांस्ड पे क्लिक करने के बाद जो है एक और न्यू पेज ओपन होगा।
ठीक है, न्यू पेज ओपन हुआ। अब मुझे क्लिक करना है रेस्ट एपीआई पे। ओके, सो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा रेस्ट एपीआई पे। ओके, ठीक है, तो रेस्ट एपीआई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है। ये सारी एपीआई कीज़ जो है क्रिएट करके रखी हुई हैं मैंने पहले से, आपके लिए एक नई एपीआई की क्रिएट करता हूँ। क्लिक करूँगा ऐड की पे। ओके, ऐड की पे क्लिक किया, सिंपल। ठीक है, ऐड की पे क्लिक करने के बाद डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दे देता हूँ, मैं नाम दे देता हूँ, तो मैं ऐसे ही एग्जांपल के लिए नाम दे देता हूँ हमारा Dropbox Integration. ठीक है, मैंने नाम दे दिया Dropbox Integration, सिंपल। ठीक है, और यहाँ पे परमिशन जो है मैं दे देता हूँ रीड एंड राइट की, आपको भी देना होगी, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे परमिशंस देनी है आपको रीड एंड राइट की। Then click करूँगा जनरेट एपीआई की पर। तो जनरेट एपीआई की पे क्लिक करने के बाद जो है आप देख रहे होंगे मुझे मिल गई है कंज्यूमर की, जिसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, आके Pabbly Connect पे कंज्यूमर की वाले फील्ड पे इसको पेस्ट कर देता हूँ, सिंपल। वापस आता हूँ WooCommerce पे, कंज्यूमर सीक्रेट मिल गया है, इसको कॉपी पे क्लिक करके वापस आता हूँ Pabbly Connect पे और कंज्यूमर सीक्रेट वाले जो है फील्ड पे पेस्ट कर देता हूँ, सिंपल पेस्ट कर दिया। Website URL, okay, so website URL बता देता हूँ आपको कहाँ से कहाँ तक। देखो वेबसाइट यूआरएल आपकी होगी एचटीटीपी से लेके जो है ये डब्ल्यू पी थ्री, मेरी ये है, आपकी जो है अलग भी हो सकती है, आपको सिर्फ यहाँ तक कॉपी करना है ना, डॉट कॉम के बाद जो है स्लैश के बाद आपका जो भी पार्ट हो वहाँ तक कॉपी कीजिए बस, है ना। ये स्लैश भी ले लीजिए, ओके, बस यहाँ तक कॉपी कीजिए और आइए Pabbly Connect पर यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, सिंपल क्लिक कीजिए सेव पर। ओके, सो सेव पर क्लिक करने के बाद जो है हमारा कनेक्शन हो जाएगा, I hope successfully. ठीक है, लोड हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लेता है WooCommerce जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन हो गया है ना। तीन से चार सेकंड के बाद जो है यहाँ पे शो हो रहा है कनेक्टेड। अभी मेरा Pabbly Connect सक्सेसफुली कनेक्टेड है WooCommerce से, है ना। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट जो फील्ड आई है वो आई है प्रोडक्ट नेम, मींस जो आप प्रोडक्ट क्रिएट करवाना चाहते हैं उसको आप क्या नेम देना चाहते हैं। तो जैसा कि मैंने नेम स्प्लिट किया था ऊपर, तो वो कहाँ से मिलेगा मुझे नेम, नेम मिलेगा मुझे टेक्स्ट फॉर्मेटर से। तो मैप कर दूंगा, है ना। कैसे मैप करूंगा, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे दो दो ऑप्शन आने लगे, एक ट्रिगर एप्लीकेशन का और एक टेक्स्ट फॉर्मेटर का। तो ट्रिगर एप्लीकेशन से तो हमें जो नाम मिला था उसके अंदर जेपीजी जुड़ा हुआ था, लेकिन हमने क्या किया, टेक्स्ट फॉर्मेटर से उसे अलग कर लिया और जैसा हमें चाहिए था सिर्फ डैशिंग ब्लैक टी शर्ट नाम वो हमने निकाल लिया, तो उसको मैंने सेलेक्ट कर दिया, यहाँ पे ऐड कर दिया, सिंपल। ठीक है, अब आ जाता हूँ नीचे product slug, okay, add add the product slug example black shirt. Okay, so मैं यहाँ पे ब्लैक शर्ट ही है हमारी, ठीक है, ब्लैक शर्ट यहाँ पे कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है, सिंपल। ठीक है, तो यहाँ पे कर दिया है मैंने black shirt, black T shirt है एक्चुअली, सो मैं इसको टी शर्ट कर देता हूँ, ब्लैक टी शर्ट, ठीक है। अब आ जाता हूँ नीचे product type. Okay, product type क्या है, नीचे आप सबके नीचे हमें जो है इंस्ट्रक्शंस दिए रहते हैं, इन सभी को आप फॉलो करें। Add the product type, allowed value, simple, group, है ना, तो सिंपल है, है ना, सिंपल प्रोडक्ट है। ओके, सो मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। सिंपल प्रोडक्ट स्टेटस क्या रखना है, मैं चाहता हूँ कि प्रोडक्ट पब्लिश हो, ओके, है ना। यहाँ पे और भी सारे ऑप्शन है, ड्राफ्ट में रखना है, पेंडिंग में रखना है, प्राइवेट में रखना है। मैं चाहता हूँ कि पब्लिश हो, है ना, प्रोडक्ट जब भी मैं फाइल अपलोड करूँ मेरे ड्रॉप बॉक्स में कोई भी, तो वो आ, आ, सीधे पब्लिश हो जाए। एस क्यू को जो है मैं इग्नोर करूँगा, इसको हम स्किप करेंगे, इसको डालने की ज़रूरत नहीं है। कैटलॉग, कैटलॉग विजिबिलिटी यहाँ पे आप इसको भी स्किप कर सकते हैं, ठीक है। रेगुलर प्राइस है ना, रेगुलर प्राइस क्या रखनी है, तो यहाँ पे आप प्राइस अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको डिसाइड करनी है वो आप कर लीजिए। मैं यहाँ पे रख रहा हूँ हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड, ओके। Then यहाँ पे मैं आ जाता हूँ नीचे sale price, regular price hundred है, सेल प्राइस हमको रखनी है वन हंड्रेड ट्वेल्व, ठीक है। नीचे आ जाता हूँ, डिस्क्रिप्शन में इसको स्किप कर रहा हूँ, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन इसको भी स्किप कर रहा हूँ। आप इन सभी को जो है फिल कर सकते हैं, मैं सबको स्किप कर रहा हूँ क्योंकि एक प्रोडक्ट क्रिएट करने के लिए जितनी जो है हमें वो करनी चाहिए, जितनी डिटेल्स ऐड करना ज़रूरी थी वो मैंने कर दी है। टाइम ज़्यादा टेकिंग ना हो इसलिए मैं इन सबको नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। मैनेज स्टॉक्स, मैनेज स्टॉक, ठीक है, फॉल्स रहने देता हूँ, उसको आप ट्रू भी कर सकते हैं। Stock status, product tags, tags वगैरह लगाना चाहते हैं तो वो भी कर दीजिए। कैटेगरी आईडी, क्लोथिंग, डिजिटल, जो भी आपको करना है वो आप कर सकते हैं। मैं इसको यही रहने दे रहा हूँ। Most important part image, okay, so image हमको कैसे डालनी है, नीचे हमें इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं साफ साफ। एक जो है फॉर्मूला है, इस तरीके का फॉर्मूला समझ लीजिए आप, इसको आप पूरा कॉपी कर लीजिए, सिंपल, ठीक है, कॉपी कर लीजिए इसको, ठीक है, इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, सिंपल। अब इसके अंदर की जो लिंक है ना, इसको आप सिंपली रिमूव कर दीजिए, ओके। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर अब आपको इन दोनों जो है कॉमास के अंदर आपकी जो लिंक है, इमेज की लिंक है जो हमें ड्रॉप बॉक्स से मिली है, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है, उसे मैप करना है। क्लिक करता हूँ ड्रॉप बॉक्स पे, तो सबसे नीचे थी आई थिंक, ये रही शेयरेबल लिंक, इसको क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर दूंगा, सिंपल। बस अब क्या करना है मुझे, है ना, इन दोनों के बीच में करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये यहाँ पे भी दो ऊपर वाले कॉमा है, यहाँ पे भी दो हैं, ठीक है। क्लिक करूंगा save and send test request पे जैसे ही, तो मेरे WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट में एक प्रोडक्ट क्रिएट हो जाएगा। तो मैं सबसे पहले तो अपनी प्रोडक्ट लिस्ट ओपन कर लेता हूँ WooCommerce की, ठीक है, है ना, WooCommerce की प्रोडक्ट लिस्ट ओपन कर लेता हूँ, क्लिक करता हूँ प्रोडक्ट्स पे और ओपन करता हूँ ऑल प्रोडक्ट्स पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, है ना। तो लोड हो रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने बताया है आपको कि WooCommerce थोड़ा सा टाइम लेता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सारे के सारे जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने आज तक इस अकाउंट में क्रिएट किए हैं तो वो सारे के सारे मेरे सामने हैं, लेकिन अभी इनमें भी कोई भी ब्लैक टी शर्ट का नहीं है। तो अभी मैं क्या करूँगा, मैं जैसे ही यहाँ पे save and send test request पे क्लिक करूँगा ना, तो automatically black dashing T shirt है ना, डैशिंग ब्लैक टी शर्ट नाम से एक प्रोडक्ट जो है क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे, जिसकी कीमत जो है हमने 112 रखी हुई है, ठीक है। क्लिक करता हूँ save and send test request पे, ओके सिंपल। सो मैंने क्लिक किया save and send test request पे, लोड हो रहा है, थोड़ा सा जो है टाइम लेता है प्रोडक्ट क्रिएट होने में भी, थोड़ा सा जो टाइम लगता है हमें, है ना, सेट होने में Automation को। तो एक बात और मैं आपको बता देता हूँ कि अभी ये जो हमने Automation सेट किया है ना, बस एक ही बार करना है, बाकी अपने आप ही होगा। कई कई लोगों को ये डाउट रहता है कि बार बार तो ये हमें मैप वगैरह नहीं करना पड़ेगा, बार बार तो save and send test request पे नहीं करना पड़ेगा, क्लिक तो नहीं करना पड़ेगा बार बार, सिर्फ एक बार जो है आपको Automation सेट करना है, फिर वो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect अपना काम करता रहेगा, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं save and send test request पर क्लिक करने के बाद रिस्पॉन्स सक्सेसफुली रिसीव्ड हुआ है और एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स जो है सक्सेसफुली मुझे रिसीव्ड हो गया है, है ना। आ, चल के चेक करते हैं कि वहाँ पे प्रोडक्ट क्रिएट हुआ है कि नहीं, किस नाम से, हमारे जो है डैशिंग ब्लैक टी शर्ट के नाम से, है ना, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, है ना। आ जाता हूँ WooCommerce पे, तो अभी तक मुझे कोई प्रोडक्ट क्रिएट हुआ हुआ नहीं दिख रहा है। क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एक बार, ओके। रिफ्रेश करना ज़रूरी रहता है। रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे कि एक जो है प्रोडक्ट हमारा सबसे ऊपर आप देख पा रहे हैं, जैसे कि डैशिंग ब्लैक टी शर्ट जो कि हंड्रेड रुपीज़ जिसकी प्राइस है, हमने है ना सक्सेसफुली ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्रिएट कर दिया है with the help of automation, है ना। अब हमें दोबारा ये कोई Automation सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम जाएंगे, जब भी जाके हम इस फोल्डर के अंदर कोई फाइल अपलोड करेंगे किसी भी नाम की, तो ऑटोमेटिकली उसी नाम से एक प्रोडक्ट क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे हमारे WooCommerce के अंदर। चलिए मैं आपको व्यू पे क्लिक करके दिखा देता हूँ ये प्रोडक्ट, है ना। सो, जैसा कि आप देख रहे हैं, जैसे कि मैंने प्राइस रखी थी हंड्रेड रुपीज़ की डैशिंग ब्लैक टी शर्ट की, यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ की प्राइस के साथ ये प्रोडक्ट क्रिएट हो गया है। मींस मैंने सक्सेसफुली जो है इंटीग्रेशन मेरा सेट कर दिया है, मैंने ऑटोमेट कर दिया है Dropbox को मेरे किससे, मेरे अपने WooCommerce से। अब जब भी मेरे Dropbox में जाके मैं कोई फाइल अपलोड करूँगा तो ऑटोमेटिकली वो as a new product create हो जाएगा मेरे WooCommerce स्टोर के अंदर। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हैं, ऑटोमेट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thanks.